काजी गुंड के चाइगुंड इलाके में लोगों ने जोरदार प्रदोशन किया जिसकी अध्यक्षताद देवसर के वेधायक अमीन भट ने की दरसल प्रदोशन कारी ये मांग कर रहे हैं कि जम्मो श्रिनगर राष्ट्रे राजमार्क पर स्थित जवाहर टनल के करीब उन्हें भी निर्मार्कारे करने की अनुमती दी जाए ताके वो भी अपना रोजगार पहतर बना सकें प्रदोशन कारी ने जिला प्रशासन पर आरोप लगाया है कि वो गिने चुने लोगों को ही राजमार्क पर दुकाने बनाने या दुकाने खोलने की अनुमती दे रही है जिससे भी रोजगारी में लगातार इजाफा हो रहा है क्योंकि टंडल बन गया कुद बाजार कट हो गया उन्होंने टंडल के साथ मिठाई के दुकान बनाई है ये क्या वज़ा अगर बानाल तक इजासत है पूरे हिंदुस्तान में इजासत है ये इजासत क्यों नहीं है टंडल से लेकर संगम तक इजासत क्यों नहीं है सिरी न हुआ है हमारे साथ आज हमने छोटा सा प्रोटेस्ट किया यहां पर अगर इन्हों नहीं यह जो डिस्टिक अडिमिस्ट्रेशन है खासका डीसी अनतिनाग अगर यह बाज नहीं आए तो हम अपरेल में एक बहुत बड़ी डिमांस्टेशन यहां पर करेंगे पूरे लोग ला करेंगे और यहीं डिमांड करेंगे मैं मौबबाजी से यही सवाल पूछना चाहता हूँ लोगों को बेरोजगार मत कीजिए एक तो आप रोजगार नहीं देते हैं दूसरे अगर लोग उनके साथ किमिटमेंट की गई है कि आपका नेशनल हैवे को रेट हमें कुछ नहीं मिला है हमें 50,000 मरले को 20,000 30,000 मिले हैं 80,000 मरले को मिले हैं उस वक्त हमको बोला था आप दुकान बनाई आप होटल बना सकते हैं लेहादा आज जो नया DCI हर दिन आडर निकालता है ताजलदार बिचारी को कि दिमास्टेशन करो वो करो यह करो हम यह एपील करते हैं हम यह इन्शालला रहमान हम दुकान और क्या बनाना है किसी को हम जो भी गवर्मिंट का होगा उसमें कितना फुट हमें छोड़ना पड़ेगा क्या है क्या नहीं है उसमें हम दुकान और शापिंग कंपले किस बनाई हैं अचा बरब से भी गुंडा गर्दी की जा रही है हमें क् कि साथ II करेंगे हमें डिस्ती का एंडी स्पेश्न को कहना पड़ेंगा essa